तो दोस्तों आज का वीडियो बहुत ज़्यादा कमाल का होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अंडर थाउजेंड रुपीज़ में आने वाले कुछ परफ्यूम्स के बारे में। ये गिफ्ट पैक है बेला वीटा ऑर्गेनिक का लग्जरी, इसमें जो फ्रेग्रेंसेस आते हैं उनके बारे में हम बात करेंगे। ये भी काफ़ी ज़्यादा चलता है अमेजोन पे, टॉप सेलर प्रोडक्ट्स में से एक है। तो इनमें जो फ्रेग्रेंसेस हैं किसकी याद दिलाते हैं, किस तरीके से परफॉर्मेंस है उनका, उसकी भी बात करेंगे। और साथ में ustraa कंपनी का ये जो प्रोडक्ट है इसके बारे में भी हम बात करेंगे। और एक इत्र मैं आपको बताने वाला हूं जो चंदन का इत्र है और बहुत अच्छा इत्र है। तो ये पूरी बातें करेंगे, वीडियो पूरा जरूर देखना। चलिए शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है कंचन पटेल और आप देखना शुरू कर चुके हैं fragstalk. इस चैनल पे हम फ्रेग्रेंस रिलेटेड बातें करते हैं, तो अगर आपको इस टॉपिक में इंटरेस्ट है प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर आप ये वीडियो लाइक कर देंगे तो ये वीडियो और भी लोगों तक जाएगा और fragstalk फैमिली हमारी बड़ी होती जाएगी। बात करने से पहले, वीडियो शुरू करने से पहले आपको कहना चाहूंगा, ये अमेजोन ने इस वीडियो को पार्टनर किया है और जितने भी प्रोडक्ट मैं आपको बताऊंगा वो लिंक में आपको मिल जाएंगे। अमेजोन पे अभी वार्डरोब रिफ्रेश सेल चल रहा है जिसमें आपको फिफ्टी टू एटी परसेंट तक ऑफ देखने को मिलता है। कई सारे टॉप ब्रांड्स आपको इसमें देखने को मिल रहे हैं और इजी रिटर्न होता है, बहुत इजीली आप परचेस कर सकते हैं और एक्स्ट्रा डिस्काउंट्स भी काफ़ी सारे देखने को मिलते हैं, तो जरूर चेकआउट कीजिएगा। अट्ठारह से बाईस तारीख तक ये वार्डरोब रिफ्रेश सेल चलने वाला है जिसमें बहुत धमाकेदार ऑफर्स आपको मिल रहे हैं और ये प्रोडक्ट भी उन ऑफर में से एक है। तो दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं बेला वीटा ऑर्गेनिक लग्जरी। ये मेंस के लिए उन्होंने गिफ्ट सेट बनाया है। Only five ninety nine rupees का आपको इस समय मिलता है और इसके अंदर आपको चार बीस बीस एम एल वाले फ्रेग्रेंस देखने को मिल जाएंगे, जो मेरे ख्याल से पूरे साल आप चला सकते हैं और बदल बदल के इन्हें लगा सकते हैं। तो ये एक बहुत अच्छी बात है। ये जो चारों फ्रेग्रेंस है ये किस तरीके की स्मेल देते हैं वो हम वन बाय वन बात करेंगे। कुछ इस तरीके से इसका बॉक्स दिखता है। जब आप पीछे देखते हैं तो आपको हर एक फ्रेग्रेंसेस की डिटेल देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों ट्वेंटी एम एल की बॉटल्स कुछ इस तरीके से दिखती है और काफ़ी अच्छी सॉलिड बॉटल बनाई हुई है, काफ़ी अच्छा कैप दिखता है और स्प्रे भी काफ़ी अच्छा है। हम स्प्रे करके देख लेते हैं, बहुत अच्छा स्प्रे है, काफ़ी अच्छा थ्रो निकलता है। और जैसे ही आप इसे अप्लाई करते हैं आपको फ्रूटी स्मेल आने लगती है, फ्रेश फ्रूटी टाइप की स्मेल आने लगती है इसमें से और हल्की हल्की डेंसिटी मिलने लगती है उस खुशबू में। बहुत खूबसूरत खुशबू है। ये खुशबू मुझे याद दिलाती है जब शुरुआत इसकी होती है, सगफ जो होता है रसासी में, उसमें जो मिठास और फ्रूटीनेस है शुरुआत में, उस तरीके की ये फ्रेग्रेंस आपको लगती है शुरुआत में। उसका क्लोन नहीं है, बहुत डिफरेंट है। उसके बाद में ये शुरुआत से जब हटता है, इसकी जो हल्की सी मिठास है, फ्रूटीनेस है, हल्का सा रिफ्रेशिंगनेस है, हल्का सा एक्वाटिकनेस है, वो जब आ, थोड़ा सा टोन डाउन होता है, जो इसका मिड नोट है वो बहुत अच्छा सा एक एम्बरी टाइप की फ्रेग्रेंस देता है। वटीवर का इसमें बहुत अच्छा यूज हुआ है। टोंका बीन का हल्का सा वेनिलिक टाइप का आपको ये लगता है।
तो ओवरऑल इसमें जो वाइब आती है वो कहीं ना कहीं इन्विक्टस की तरफ इशारा करती है, लेकिन इन्विक्टस की अगर आप थोड़ी सी थिकनेस बढ़ा देंगे, उसमें थोड़ा सा टोंका बीन डाल देंगे, हल्के से स्पाइसेस और डाल देंगे, कुछ उस तरीके का ये सी ई ओ फ्रेग्रेंस बनाया हुआ है। तो अगर आप ऑलरेडी इन्विक्टस का कोई क्लोन यूज़ कर रहे हैं तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उसमें आप एक थिकनेस डाल दीजिए, डेंसिटी डाल दीजिए, एम्बर, वटीवर और थोड़ा सा स्पाइसीनेस उसमें डाल दीजिए, थोड़ा सा टोंका डाल दीजिए, उस तरीके का ये फ्रेग्रेंस है। बहुत यूनिक फ्रेग्रेंस है, काफ़ी अच्छा फ्रेग्रेंस है और अगर आप फ्रेग्रेंस के गेम में नए हैं तो ये आपको बहुत अच्छा लगेगा। और जो बेला वीटा ऑर्गेनिक है वो काफ़ी अच्छी मार्केटिंग कर रहे हैं उनके प्रोडक्ट्स की। हर प्रोडक्ट अच्छे नहीं है लेकिन कुछ प्रोडक्ट हैं जो काफ़ी अच्छे भी हैं। बात की जाए इसकी परफॉर्मेंस के बारे में तो आउटडोर्स अगर आप यूज़ करेंगे तो तीन से चार घंटे टिकेगा और इंडोर यूज़ करेंगे तो पाँच घंटे तक भी टिक सकता है। शुरुआत के एक से दो एक से डेढ़ घंटे बहुत अच्छा लाउड होता है, उसके बाद आपके अराउंड बना होता है। तो ज़्यादा उम्मीद मत कीजिएगा, तीन से चार घंटे आराम से ये परफॉर्मेंस आपको इसका मिल जाएगा, लेकिन खुशबू काफ़ी प्रीमियम है, आपको कॉम्प्लीमेंट्स मिल सकते हैं। दोस्तों दूसरे नंबर पे है इम्पैक्ट, जो इसी गिफ्ट सेट में आता है और ये जो इसकी बॉटल का कलर है सेम उसी तरह से ये लगता है, फ्रेश है, बहुत ग्रीन है, लीफी टाइप की इसकी फ्रेग्रेंस है और स्पाइसेस का इसमें यूज़ किया हुआ है, वुडीनेस का इसमें यूज़ किया हुआ है और मस्क का यूज़ किया हुआ है। तो ओवरऑल अगर आप एक ऐसे इंसान हैं जो जिसको रिफ्रेशिंग फ्रेग्रेंस बहुत पसंद है, फॉरेस्ट टाइप की फ्रेग्रेंस बहुत पसंद है और फिर बेस में जाते जाते ये वुडी टाइप का होने लगता है, इसमें बिल्कुल भी मिठास नहीं है, इसमें अनॉय करने वाली कोई चीज़ नहीं है, शार्प सिट्रसीनेस इसके अंदर है, लेमनी टाइप का, बगमो टाइप का सिट्रसीनेस से ये शुरू होता है और फिर आपको रिफ्रेशिंग रखता है, वुडी टाइप का ट्रेल आपको मिलता रहता है। तो यह है इम्पैक्ट, ये भी काफ़ी अच्छा है ऑफिस वेयर के लिए या डेली यूज़ के लिए, समर के हिसाब से ये भी बहुत अच्छा सूट करेगा। बात की जाए इसकी परफॉर्मेंस के बारे में तो आराम से ये भी तीन से चार घंटे टिकता है, उसके बाद आपके बहुत ज़्यादा क्लोज बन जाता है। ये मैं आउटडोर्स का बता रहा हूँ, इंडोर में चार से पाँच घंटे आराम से टिक जाता है और शुरुआत के दो घंटे काफ़ी अच्छा ये लाउड बना होता है। दोस्तों बात करते हैं अब ऊद की, बेला वीटा ऊद की। और ये जो ऊद है ये मुझे याद दिलाता है एक फ्रेग्रेंस की जो बहुत ज़्यादा चर्चा में चल रहा है आजकल इन दिनों, वो है विस्की स्मोक। और सेम लगभग उसी की तरह मुझे ये फील दिलाता है। इसमें कैरेमल का नोट है, इसके अंदर वेनिला का नोट है, टोंका बीन का नोट है, डेंस खुशबू है और ठंडी में लगाने वाली खुशबू है। अगर आप गर्मियों में इसे लगाएंगे तो हो सकता है कि अनॉय करे और आपका सिर पकड़ ले, सिर दर्द चालू हो जाए, लेकिन अगर आप ठंडे एटमॉस्फेयर में इसे लगाएंगे तो बहुत अच्छा हो सकता है। काफ़ी सारे इसमें नोट है, वुडी नोट है, स्वीट है ये फ्रेग्रेंस, वेनिला टाइप की इसमें खुशबू है, टोंका बीन टाइप की खुशबू है और थोड़ा सा हल्का सा हल्का सा इसमें स्मोकी इफेक्ट भी आता है।
ऊद जैसा कि इसका नाम है, ये टिपिकल ऊद नहीं है, एनिमलिक बिल्कुल नहीं लगता है, लेकिन मिठास वाली खुशबू के साथ में काफ़ी सारे नोट का बहुत अच्छा बैलेंस है। ये थोड़ा ज़्यादा चलता है, इंडोर में आप मान के चल सकते हैं छः सात घंटे तक आपके साथ रहता है और शुरुआत के दो घंटे काफ़ी लाउड बना होता है। अगर आप इसे लगा के कहीं आउटडोर जाते हैं तो आराम से चार से पाँच घंटे इसका बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस मिल जाता है और काफ़ी लाउड भी ये बना होता है। तो अगर आपको थोड़ा सी मिठास पसंद है, वुडीनेस के साथ में कैरेमल, हल्का सा वेनिला, तो ये आप यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी बढ़िया चीज़ है। दोस्तों बात करते हैं डोमिनस के बारे में। ये थोड़ा सा यूनिसेक्स फ्रेग्रेंस लगता है, फिर भी मैनलीनेस की तरफ झुकता है। इसमें एगरवुड का बहुत अच्छा नोट यूज हुआ है। एक्चुअल एगरवुड आपको महसूस होगा इन सारे नोट्स के बीच में। शुरुआत में जब आप इसे लगाते हैं तो आपको बड़ी ही रिफ्रेशिंग सी वाइब आती है, फ्लोरल टाइप की वाइब आती है और जैस्मिन का इसमें नोट है, रोज़ का इसके अंदर नोट है, तो ये फ्लोरल्स के साथ में शुरू होता है और उसके बाद में जब ये मिड में जाता है तो इसमें एगरवुड का वुडीनेस आता है और फिर वटीवर, मस्क, सैंडलवुड टाइप की ये फ्रेग्रेंस है। तो ये शुरुआत में फ्लोरल लगता है, फिर वुडी टाइप का होने लगता है और वुडी से ही बैलेंस होकर धीरे धीरे सेटल डाउन होता है। तो ये भी काफ़ी अच्छा है। अगर आपको क्लीन वुडी टाइप की और फ्लोरल टाइप की फ्रेग्रेंस पसंद है तो आप इस पर भी जा सकते हैं। परफॉर्मेंस इसका भी लगभग सेम ही है, चार से पाँच घंटे आप उम्मीद रख सकते हैं। दोस्तों इन पैक्स को आप इंडिविजुअली भी खरीद सकते हैं। मैं आपको रिकमेंड करूंगा सबसे पहले आप सी ई ओ ट्राई कर सकते हैं, उसके बाद में इम्पैक्ट, उसके बाद में ऊद और उसके बाद में जिस हिसाब से ये जमा है उसी हिसाब से आप इन्हें ट्राई भी कर सकते हैं। सबसे पहला मेरा रिकमेंडेशन आपको सी ई ओ रहेगा, तो ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं इनका लिंक्स डाल दूंगा। दोस्तों बात करते हैं इस धमाकेदार पैक की जो परफ्यूमर्स क्लब कंपनी की तरफ से आता है। तीन परफ्यूम्स इसके अंदर मिलते हैं और नौ सौ अट्ठानवे रुपीस के लगभग अभी कॉस्ट कर रहा है। चौवालीस परसेंट आपको ऑफ देखने को मिल रहा है, तो इसे आप जरूर चेकआउट कर सकते हैं। वैल्यू फॉर मनी आइटम है और जब मैंने इसे टेस्ट किया तो मैं भी काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फाई हुआ क्योंकि अठारह परसेंट कॉन्सेंट्रेशन में इसमें फ्रेग्रेंस ऑयल का यूज़ किया हुआ है और लॉन्जिविटी काफ़ी अच्छी आपको मिल जाती है, ऐसा कंपनी बताती है। लेकिन मेरा क्या रिजल्ट रहा वो भी मैं आपको क्लियरली बताऊंगा। तो कुछ इस तरीके से इसकी बॉटल्स आपको देखने को मिलती हैं और ये जो कंपनी है ये भी इंस्पायर्ड फ्रेग्रेंसेस बनाती है, क्लोन्स बनाती है। और इसे अप्लाई करते हैं। सबसे पहला जो है इनटू the wild, और जैसा कि इसका थीम दिया हुआ है आप देख सकते हैं यहाँ पे शेर चीते बने हुए हैं और सब चीज़ों का अलग अलग थीम यहाँ देखने को आपको मिल जाएगा। पैकेजिंग काफ़ी अच्छी है और थाउजेंड रुपीज़ के अंडर में आपको फिफ्टी फिफ्टी एम एल वाले तीन फ्रेग्रेंसेस मिल जाते हैं, तो ये भी एक बहुत अच्छी बात है। जब मैंने इसे स्मेल किया था फर्स्ट टाइम, मैं जान गया था कि ये किस तरीके की स्मेल देता है और किसके सिमिलर लगता है। जैसे ही आप इसे लगाते हैं तो इसमें भी एक हल्का सा डेंस खुशबू आपको मिलती है, फॉरेस्टी टाइप की वाइब मिलती है, थोड़ी सी रिफ्रेशिंग आपको वाइब मिलती है। लेकिन आप समझ सकते हैं कोई घने जंगल में आप अगर एंटर करें और वहाँ जो फ्रेग्रेंस आएगी, मट्टी से लेके पानी से लेके कीचड़ से लेके, तो पूरा जो एक जंगल होता है उस तरीके की इसकी फ्रेग्रेंस की थीम रखी गई है।
और हल्की सी मिठास इसमें है वटीवर की, पचूली का बहुत अच्छा नोट है, वुडीनेस काफ़ी अच्छी है इस फ्रेग्रेंस के अंदर, थोड़ा सा इंसेंसी टोन भी आपको इसके अंदर मिलती है। जिरेनियम का इसके अंदर नोट है, सैंडलवुड का नोट है, बहुत सारे नोट है, लेकिन ओवरऑल ये सिमिलर लगता है एक फ्रेग्रेंस के जिसका नाम है जेक्स बोगार्ट का सिल्वर सेंस इंटेंस, उसके काफ़ी ज़्यादा ये सिमिलर लगता है। और अरमाफ में भी एक ओपस करके फ्रेग्रेंस है, उसके भी काफ़ी ज़्यादा सिमिलर लगता है। तो वैल्यू फॉर मनी आइटम है, थोड़ा सा आपको क्लासिकल वाइब देता है, थोड़ा सा पुराने ज़माने की वाइब देता है। इसके अंदर लेवेंडर और रोजमेरी का भी नोट है, तो बहुत अच्छा निकल के आता है। परफॉर्मेंस की अगर बात की जाए तो ये भी चार से पाँच घंटे बहुत अच्छा लाउड होता है, उसके बाद आपके अराउंड बना होता है तो, और शुरुआत के दो घंटे बहुत अच्छा प्रोजेक्ट भी करता है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कर सकते हैं अगर आपको इस तरह की खुशबू पसंद है। दोस्तों बात करते हैं वाइल्ड चाइल्ड के बारे में। जैसे इस फ्रेग्रेंस को मैंने अप्लाई किया, मैं समझ चुका था कि किसका क्लोन है। ये क्लोन करता है किंग क्रीड एवेंटस का। Creed Aventus top ten fragrances में आता है और किंग माना जाता है फ्रेग्रेंसेस का। तो लगभग लगभग उसी की तरह ये फ्रेग्रेंस स्मेल करता है, लेकिन इसके अंदर थोड़ा सा ग्रीन लीफी टाइप के नोट्स ज़्यादा है, थोड़े से शार्प सिट्रसीनेस ज़्यादा है, बाकी सेम उसी की तरह स्मेल करता है और काफ़ी अच्छा है। अगर अगर अभी तक आपने क्रीड एवेंटस ट्राई नहीं किया है या उसका कोई भी क्लोन ट्राई नहीं किया है तो आप इसे भी ट्राई कर सकते हैं अगर आपका बजट बिल्कुल टाइट है, क्योंकि तीन तीन सौ रुपये की इसकी ये फिफ्टी एम एल वाली बॉटल्स भी मिलती है। इंडिविजुअल लिंक भी मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छा है इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से और फ्रेग्रेंस की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। ये भी आराम से चार से पाँच घंटे ही चलता है और उसके बाद क्लोज टू स्किन हो जाता है। शुरुआत के एक घंटे बहुत अच्छा लाउड प्रोजेक्ट करता है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। ऑफिस वियर कर सकते हैं, पूरे साल वियर कर सकते हैं। समय का कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं आएगा कि गर्मी में या ठंड में वियर करना है, आप कभी भी इसे वियर कर सकते हैं, बहुत बढ़िया सूट करेगा। दोस्तों बात करते हैं वॉन्डरर के बारे में। व्हाइट कलर की इसकी बॉटल है और ये भी क्लासिकल वाइब देता है, पुराने ज़माने की वाइब देता है। इसे भी मैंने यूज़ किया, इसे मैं गेस नहीं कर पाया कि ये किसकी तरफ इशारा कर रहा है, किसका क्लोन है, लेकिन बहुत ज़्यादा रिफ्रेशिंग है। मिंटी टाइप की इसकी फ्रेग्रेंस है और इसकी भी हर्बल ग्रीन टाइप की इसकी फ्रेग्रेंस है। पाउडरीनेस काफ़ी ज़्यादा है इसके अंदर, लेवेंडर का बहुत ज़्यादा यूज़ किया हुआ है और बेस में जाते जाते ये भी cedar wood, sandalwood, woody type का होने लगता है। थोड़ी सी प्रीमियम खुशबू तो है, ये बात मुझे माननी पड़ेगी, लेकिन क्लासिकल खुशबू है, पुराने ज़माने की आपको हिंट मिलती है, यादें मिलती है। तो ओवरऑल ये जो पूरा पैक है वैल्यू फॉर मनी आइटम है। Nine hundred ninety eight rupees में ये फ्रेग्रेंस बुरे नहीं है, बहुत अच्छे डील आपको मिल रही है, तो इन्हें आप ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इनका अलग अलग लिंक भी और इस बॉक्स का लिंक भी डाल दूंगा। दोस्तों बात करते हैं इस फ्रेग्रेंस के बारे में जिसका नाम है इंसिग्निया। बहुत बढ़िया फ्रेग्रेंस है। ustraa कंपनी ने दो फ्रेग्रेंस लॉन्च किए थे। मॉल्ट की मैंने बात कर चुका हूं, इस फ्रेग्रेंस की भी बात करते हैं। प्रेजेंटेशन बहुत अच्छा है, गिफ्टिंग पर्पस के लिए भी काफ़ी अच्छा है और कुछ इस तरीके से प्रीमियम पैकेजिंग में ये देखने को मिलता है। यहाँ फ्रेग्रेंस की डिटेल लिखी हुई है कि किस तरीके से ये फ्रेग्रेंस बनाया है, क्या थीम रखी है। और ये कुछ इस तरीके से आपको मिलता है। ये ई डी पी कॉन्सेंट्रेशन में आता है और बहुत बढ़िया इसका पैकेजिंग है। इसका जो प्राइस लिखा है वो fourteen hundred ninety nine rupees है, लेकिन ये थाउजेंड रुपीज़ के लगभग आपको मिल रहा है अभी ऑफर में। और इसे अप्लाई करते हैं स्किन पे और फिर देखते हैं। इस फ्रेग्रेंस को मैंने कई बार यूज़ भी किया है। शुरुआत में थोड़ा सा आपको अल्कोहलिक शार्प लगेगा, लेकिन यकीन मानिए जब ये थोड़ा सा सेटल डाउन होता है उसके बाद में असली रंग ये बिखेरने लगता है। आ, काफ़ी सारे डिज़ाइनर फ्रेग्रेंस की ये आपको याद दिलाएगा, जैसे कि डेलन ब्लू है उसकी ये आपको याद दिलाएगा। हल्का हल्का कहीं ना कहीं ये आपको डियोर सेवाज की तरफ भी ले जाएगा। एग्जैक्ट क्लोन ये किसी का नहीं है, दो चार चीज़ें मिला के एक बहुत अच्छी फ्रेग्रेंस जनरेट करता है। ये इन्विक्टस के भी याद दिलाएगा। इन्विक्टस जो है काफ़ी सारे क्लोन्स आपको मिल जाएंगे मार्केट में, उसकी भी याद दिलाएगा। लेकिन इन सारी चीज़ों के साथ में एक डेंसिटी जुड़ी हुई है, एक रिचनेस जुड़ी हुई है। टोंका बीन का, वेनिला का हल्का हल्का हिंट उसके अंदर जुड़ा हुआ है और इसको सुपर पावर देने के लिए बहुत अच्छे से मस्क का यूज़ किया हुआ है, थोड़ी सी पाउडर हिंट्स का भी यूज़ किया हुआ है। तो जब ओवरऑल ये सारी चीज़ें मिलती है, थोड़ा सा जब ये सेटल डाउन होने लगता है, बहुत बढ़िया खुशबू इसमें से आती है। शुरुआत के दो से तीन घंटे बहुत खूबसूरती बना होता है। उसके बाद में जब ये चार घंटे के बाद जाता है तो फिर पाउडरी मस्की टाइप का ये फ्रेग्रेंस होने लगता है और हल्की हल्की सी टोंका टाइप की वाइब आपको मिलने लगती है। थोड़ा सा स्मोकी हिंट्स भी इसके अंदर मिला हुआ है, कुछ यूनिक नोट्स भी इसके अंदर मिले हुए हैं जो इस फ्रेग्रेंस को खास कैरेक्टर देते हैं, जो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आते हैं। तो ओवरऑल बहुत अच्छा है। थोड़ी सी मिठास भी इस फ्रेग्रेंस के अंदर है, तो आपको ये भी ज़रूर कंसिडर करना होगी। थोड़ी सी इसमें ब्लू थीम का भी यूज़ किया हुआ है, ये भी आपको कंसिडर करना होगा। सेक्सी फ्रेग्रेंस है ओवरऑल, कॉम्प्लीमेंट गेटर है, लड़कियों को ज़रूर ये पसंद आएगा, लड़कों को भी पसंद आएगा। आप अगर ऑफिस वियर करना चाहें पूरे साल आप इसे वियर कर सकते हैं, आपको इतना ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। एक छोटी सी प्रॉब्लम ये है कि ये बहुत ज़्यादा लास्ट नहीं करता है। ये भी पाँच से छः घंटे आप इससे उम्मीद कर सकते हैं कि ये आपके साथ टिकेगा, उसके बाद क्लोज टू स्किन हो जाता है। शुरुआत के डेढ़ घंटे या दो घंटे बहुत ज़्यादा लाउड होता है, उसके बाद में आपके साथ एक बबल क्रिएट करता है जो चार से पाँच घंटे या छः घंटे तक भी जा सकता है। तो परफॉर्मेंस से ज़्यादा उम्मीद मत कीजिएगा, लेकिन फ्रेग्रेंस की क्वालिटी बहुत अच्छी है और फ्रेग्रेंस भी काफ़ी अच्छा है, लोगों को पसंद भी आएगा और अगर आप किसी को गिफ्ट भी देना चाहें तो भी बहुत अच्छा रहेगा। तो यही था मेरा व्यू इस फ्रेग्रेंस के बारे में। पीछे शेर चीता इन्होंने बनाया हुआ है और काफ़ी अच्छी थिक बोतल मिलती है और बहुत खूबसूरत प्रेजेंटेशन है। ओवरऑल अगर देखा जाए तो मैं इसे टेन में से इजीली एट मार्क्स देना चाहूँगा। इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, अगर आप इसे बाय करना चाहें ज़रूर बाय कर सकते हैं। दोस्तों बात कर लेते हैं हमारे आखिरी प्रोडक्ट के बारे में, जो कि है ये सैंडलवुड चंदन, balaji chandan.
आपने कभी नाम इसका सुना ही होगा और मैंने भी अपने चैनल पे इसका नाम ज़रूर लिया था और कई टाइम पहले मैंने इसे यूज़ किया था और अभी दोबारा मैं इसे ऑर्डर किया हूँ और सेम वही क्वालिटी है, कुछ भी इसमें चेंज नहीं आया है और वही परफॉर्मेंस आपको मिलती है। कुछ इस तरीके के पैकेजिंग में ये आपको मिलता है। अंदर रोल ऑन होता है तो मैंने इसे इसमें रोल ऑन लगा दिया है। सिक्स एम एल का ये है, एट एम एल का है और कुछ इस तरीके से इसका प्रेजेंटेशन दिखता है। जैसे ही मैंने इसे ओपन किया है ऑलरेडी मुझे इसकी फ्रेग्रेंस आने लगी है। प्योर सैंडलवुड अगर आप ढूंढ रहे हैं, चंदन की, दूधिया चंदन की खुशबू अगर आप ढूंढ रहे हैं जो आपको हल्का सा कूलिंग इफेक्ट देती है, केवड़ा का इफेक्ट देती है और ठंडी खुशबू के साथ में हर किसी को पसंद आने वाला एक चंदन जो बहुत लंबे समय तक टिकता है, तो आप इस पर ज़रूर जा सकते हैं। बहुत सस्ते दाम में आपको मिल रहा है थ्री ट्वेंटी वन रुपीज़ का इस समय, तो आप इसे ज़रूर कंसिडर कीजिए अगर चंदन की खुशबू चाहिए। सिंथेटिक होने के बावजूद भी एक रियल फील देता है, ये एक बहुत अच्छी बात मुझे लगती है। और जिन्होंने भी अभी आज तक ये ट्राई किया है बालाजी सैंडलवुड, उनको काफ़ी अच्छा सेटिस्फेक्शन मिला है। तो अगर आप भी ट्राई करना चाहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, इसे क्लिक कीजिए और बाय कर लीजिए। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।